आज की प्रेस कॉंफरेंस का में वजा में अजंडा ये है कि एक तो आपने देखा है कि पिछले दिनों से सड़ी मन्या हाई कोट जी का फैसला आया रस्तों को खुलवाने के लिए हाई कोट के फैसले के बाद जो हर्याना गौवर्मन्ट ने अगले पाच अपना काम किया वो भी आप सब के सामने है उसके साथ साथ एक इशू है कि जो हमारा नौजवान नवदीब जल्वेडा जेल में बंद है उसको रिहा करवाने के लिए हमारा प्रोग्रम दिया हुआ है सतारा और अठारा जुलाई का वो एजटी जारी है जब तक सरकार उन्हें रिहा नहीं करती अगर सरकार उनको रिहा कर देती है तो फिर कोई किसी तरह का मदलोब वहाँ पर जाकर प्रोटेस्ट करने की कोई मदलोब नहीं होता तो अगली बात जो बड़ी इंपोर्टेंट मैं आप सब के साथ सांजी करनी चाह रहा हूं वो यह है कि देखिए जिस समय शुब करन के मैटर के उपर चर्चा हो रही थी तो सद्धे हमारे माणनिया हाई कोट की तरफ से हर्याना गौवर्मेंट के ही एक अधिकारी चजर के कमिशनर साब को कमिशनर पुलीस कमिशनर को यह जान सौब ली गई है यह बहुत अन्याए पूर वक्त बात हो रही नजर आ रही है हमारे साथ है क्योंकि जिस समय पंजाब और हर्याना हाई कोट की तरफ से एक अरटायर जज्ज की अगवाई में कमिशन बनाया गया था उस समय हर्याना गौवर्मेंट स्प्रीम कोट गई है वहाँ जाकर उन्होंने जो बात कही है वो बड़ी समझने वाली है वहाँ पर यह कहा है कि इस जाच को रोका जाए अगर ऐसी जाच होगी तो फेरा पुलीस का जो मनों बाला है वो गिरेगा सेकंड बात उन्होंने ये बात कही बड़ी देंजरस बात है उन्होंने ये कहा कि अगर ऐसी इन्वेस्टिकेशन होती है तो फिर आगे से पुलीस किसी तरह की फाइरिंग करने से हिच किचाएगी इसका मतलब किलियर हो गया कि फाइरिंग भी उन्होंने की हमारे किसान जखमी किये हमारा किसान शहीद किया लेकिन उसकी इन्वेस्टिकेशन भी ना हो पाए ठीक डंग से उसके लिए वहां तक गए इसका मतलब किलियर है कि अपने इदिकारियों के उपर शेल्टर करन का पूरा प्रयास किया शेल्टर देने का हर्याना गौवर्मेंट की तरफ से अगर ऐसा है तो फिर उसी हर्याना गॉवर्मेंट के किसी इदिकारी को इन्वेस्टिकेशन देना तो यह समझ में नहीं आ रहा कि कैसे हो रहा है वहां से इंसाब मिलने की अमीद नहीं बचती हमारे लोगों को हमारा हमारी अपील है हमारा निमेदन है कि मान्या हाई कोड इस बात के उपर उन्हें विचार करें उन्हें नोगों को वो अन्वेस्टिकेशन देना उच्छत नहीं है जो हमारा मन्ण है दूसरी बात एक बात और है कि रास्ता क्रावाने के मामले में मान्योग सुप्रीम कोड ने यह KYC ने यह कहा कि यह रास्ता हर् हर्याना गोवर्मन्ट और सप्रीम कौोट में जाती है तो इसका अर्थ यह निकलता है सपस्ट होगया मैं हमने पहले भी यह कही सी बात के रास्ता किसानों ने न रोका था न रास्ता रोकने के कुई हमारी बावन थी लेकिन हम extract दिल्ली के लिए निकले थे रास्ता तो हमारे आने से पांच दन छे दन पहले ही बंद हो गया था तो किसानों को बदनाम करने के लिए एक नेरेटिव सिर्जने का प्रयास किया गया तो अब हमारे सभी भाईयों को और खास तोर पर मैं ये कहूंगा विपारी भाईयों को वैसे उनको समझ भी आ रहे ही आने लगी है उनको सबको मिलकर हर्याना गवर्मेंट के उपर दबाव बनाना चाहिए कि वो रास्ता खोलें और हम अपना प्रोटेस्ट करने का जो हमारा दिली का प्रोग्राम है वो कर पाएं यह हमारा फैसला है कि जब भी रस्ता खुलता है जब भी रस्ता बाद हम अपना ताम जाम कठा करेंगे समान कठा करेंगे वो सारा समान आप सबने में हमारे से ज़्यादा देखा है गर बन चुके हैं उनको कठा करने पर थोड़ा समान लगेगा सिर्फ उतना समान हम लेंगे और उसके बाद हमारा प्रोग्राम है जो हम दिल्ली की तरफ मतल कूच करेंगे हमारा इतना हमारे साथ सरजीद भूल जी आगे की बात ये रखेंगे और उसके बाद मैं ये बात बताऊं कि वहाँ पर जो जो हुआ वो इस लेट आप के माध्यम से आपके सामने पूरी की पूरी कहानी रखने की हम प्रयास करेंगे काइंडली उसको थोड़ा जुरूर अपने-अपने कैमरों में दिखाने का प्रयास का नाम सुझी जी हुआ जब्या साथियों जो सेट बने है साइट हाइपोट दे होकमान थे कि उता दा इंवेस्टीगेशन दा विशा की एंवेस्टीगेशन दा भिशाएह वी जो शॉट गण दे नाले क्लियर हो गया भी सुभकर्ण दी जड़ी माँत है पूश्ट मार्टम भी होया होर भी सारे हैंगे या भी मैटल दे विच्छ आंस्या जड़े ताच दे पाएगे या शौट गन दे नाला शौट गन दा मेंची भी नेड़ेओं जड़ा फैर करना भैपन है कुई ओधे नाला उधे मौत हुई है होन सेट ने ये करना है भैई एह शौट गन ए एक किद्रो आई आई है केड़े पासे ओई है केड़े पाइजे है ये दा विशाई दा भी जबए बिचोंदा ने शाक देके रिजलायांदा भी एह किसाननाले पासे हुई हो सागती है असी होंते करा साही कोड़ दा जो कमिशन बनेया साब का रटाइड जाजदी गवाई दे बेचे उदे कोड़े भी असी सारे प्रूफ रखे है असी जो थे जिनने भी बिस फोटक असे आर बारते गए ने असी बीडियो भी दखाई आए जड़े उनना दे बनते है नेड़े ओ फैर करते देस रहे है वो बीडियो भी दखाई है असी हाई कोड़ी जड़ा कमिशन सीगा उसनो ते नाल जो गाडा कर दिगा हो भी दखाई होए ने हो सो इस करके जड़ी एनू एसदे के रिच लाया ओना किसाना नू भी भी किये ना तो ता नी कोई इनना ली पस्ट ता नी शाउट गानी चली एसी सामीदे भी साफ है जड़ा ओहो दोशेगा नू बचाउन दीखात रहे तो फेर गहां आएदी जड़ी इनक्वेरी भी है इन्वेस्टिगेशन भी है सेट्ट दा जड़ा पोर्स दा मुखी है वो हर्याणे पोर्स देचा जरजले दा भी मुखी है की ओहो जड़ी पोर्स पहले ही काई दी एब यह है कमिशनी नी बाढ़ना चाहीद है हाई कोट रहा है उन्हों रोकन दिखात रहें आसे उन्हों रद करते हैं साड़े असी तो अनुभी सुबूत दखावाँ गया तो सारा जड़ी का वीडियो जाहेंगे जिदेचे कलियार देश लगया ने हो सेवल देश रहे हैं नाड़ साल ने कड़ा बील्टरी खातर है लड़ाँगे लीगल भाइट भी लड़ाँगे एजिटेशन भी लड़ाँगी जड़ा शोब कारने जड़े असल कातल है साड़े कोले होर भी प्रूफ आई ने साड़े कोले चिठिंगे भी आई याने कुस बंद्या देगा वसी किते फेर कमिशन भी रखांगे भी असी गवाह है गे है साड़े कोले की चिठी आई है किसे बंदे ने पाई है पंच कोले दा बंदा है भी मैं सावत करूंगा है भी यहाँ बंदे ने गोली चलाई है ते इन दी लोकेशन कट लो उस देन ओसी सारी सारी रखांगे तो इस करके इनों भी बरी करें जावे असल दोशिंगा नों एसी कदा चत्रबरदास्त नहीं अब बंदो को आड़ जी हर्याणे तो ए यह तो आड़े नाला जली वीडियो वगएरा हो तो आड़े नाला जखांगे उसी अपने कैमरे हैं तो आड़ सार देखिए सबसे ठीक है जी करें शुरूर को सबसे कर देंगे तो करें इस सबसे पहली बात तो जैसा आड़निया जी ने भी बताया कि किस तरीके से हर्याणा सरकार सुप्रीम कोर्ट गई थी कमिशन की जाज के खिलाफ उसी तरीके से कुछी दिन पहले हर्याणा के पूरो ग्रह मंतरी अनिल विजज जी का भी बयान है कि वो जिम्मेदारी लेते हैं और वो जिम्मेदार है इस गोड़ी चलने के क्योंकि वो ग्रह मंतरी थे और वहीं से आदेश हुआ था ये मीडिया के माध्यम से भी पूरे देश ने देखा तो ग्रह मंतरी का स्विम्म का बयान ये बताने के लिए more than sufficient था कि हर्याना सरकार की तरफ से ही गोडियां चलाई गई इसके अलावा साथियों जो एक नरेटिव सेट अप करने का प्रियास किया गया बाजपा सरकार द्वारा कि भई गोडी शॉटगन से चली है और हर्याना पुलिस तो शॉटगन इस्तेमाल ही नहीं करती 2020 में बहुत सारे प्रतिष्टित अख़बारों की रिपोर्ट्स हैं वो हम आपके साथ साजा भी करेंगे कि किस तरीके से इंटरनेशनल शूटर ने हर्याना पुलिस के जवानों को शॉटगन चलाने की ट्रेनिंग दी है ये खुद हर्याना पुलिस के सीनियर अधिकारी बता रहे हैं कि हर्याना पुलिस को ऐसी ट्रेनिंग दिलवाई गई है कि शॉटगन किस तरीके से चलाई जाती है बहुत सारी trade fairs की वीडियो हैं जिसमें rapid action force वाले जवान दिखा रहे हैं कि वो किन किन weapons का इस्तिमाल करते हैं उन weapons में भी चाहे वो pellet gun हो चाहे वो shot guns हैं उन्होंने स्वीकार किया है कि वो उनका इस्तिमाल करते हैं और हमारे पास बहुत सारी videos भी हैं मैं आपको एक एक करके अगर दिखाऊंगा वो हम आपके अपना जो press का group में उसके माध्यम से भी आपको direct हम आपको देंगे यह देखिए यह देखिए आप ये वीडियो यहाँ पर आप देखेंगे यह जो चला रहा है यह शोटगन चला रहा है और पीछे देख लोड कर रहा है उसके पीछे हम आपको यह सारी videos भीजेंगे अगर आप इसको दोबारा देखेंगे यह स्पष्ट हो रहा है इसमें कि जो व्यक्ति यहाँ पर चला रहा है यह सीधे इस तरीके के अथियार ये चलाई जा रहे हैं उसी तरीके से अगर आप ये वीडियो देखेंगे ये किस तरीके से SLR से ये फायर कर रहे है ये सिविल ड्रेस में सबसे महतपून बात ये है कि कई बार माननी है सुप्रिम कोर्ट ये कह चुके है कि किसी भी एजिटेशन में जो पुलिस वालों की ड्यूटी होगी कोई अ एम करके SLR के फायर कर रहे हैं एम करके किसानों बे कर रहे हैं यानि इनकी मनशा ये थी किसानों को मारने के लिए ही आए थे आप ये स्पर्श देख सकते हैं अब ये दोबारा ये इनके हाथ में जो SLR है उसको ये उठा के देखिए अब ये सीधा किसानों के एम करके सर को पायर कर रहे हैं अगर आप इसी तरीके से ये देखेंगे किस तरीके से एक किसानों के प्रती नफरत इन लोगों के मन में थी किस तरीके से किसानों के जंडे फाड़े जा रहे हैं किस तरीके से गाड़ियां किसानों की तोड़ी जा रही हैं ये देखिया ये 21 फरवरी की खनौरी बॉर्टर की वीडियो है किस तरीके से किसानों की गाडियां तोड़ी जा रही है तो गाडियों ने तो कुछ किया नहीं था ट्रेक्टर तोड़े गए पानी के जो टेंकर थे उनमें जैरीला केमिकल मिलाया गया ये सारी चीजें मैं एक दो वीडियो छोटी आपको महतवपूर्ण है वो और दिखाना चाहूंगा ये देखें याप ये किसान यूनियन का जंडा उठाया जाता है और इसको अब ये पैर के नीचे रखके इसको ये फाड रहे हैं कोई इस तरीके से फाइर करेगा वो हमारे मोर्चे के अंदर घुसके वो फाइरिंग कर रहे हैं जब किसान बहुत पीछे खड़े हैं इसी तरीके के हमारे पास सेक्डो वीडियो प्रूफ हैं और एंबुलेंसों के उपर किस तरीके से हमला किया गया और जो हमारे उस समय मोके के डॉक्टर मोजूद थे ये बहुत रेपूटिड डॉक्टर्स हैं इनकी उस समय की मोके की स्टेटमेंट है और आप इसको एक पर 20 सेकंड सुनेंगे तो और सबसे मेटवकून बात ये है इसमें से बहुत सारे मेडिकल वोलेंटियर वो है जो 2020-21 के आंदोलन में भी थे और हमारे पास वीडियो है जब वहां पिछले आंदोलन में एक पुलिस वाले को नॉर्मली चोट लग गई थी तो इनी मेडिकल वोलेंटियर ने पुलिस वालों को भी ट्रीटमेंट दी थी और इनका मोटो ये है कि भई चाहे चोट किसी को भी लगी हो हमारा धरम है उसका इलाज करना तो इन लोगों के उपर भी एक हमारा साथी है उसके भी हम एफिटेट बयान दर्ज कराएंगे कमीशन के सामने वो जब ट्रीटमेंट कर रहा था एक 25 साल का नौजवान अमरत पाल सिंग तो किस तरीके से उसको पीटा गया किस तरीके से उसको मारा गया कई लाग की उनकी दवाई उठा के ले गए तो ये जो सारे वीडियो एविटेंस मौजूद है उसके बावजूद गुमरह करने का प्रियास पूरे देश को किया जा रहा है हर्याना की भाजपा सरकार दौरा ये चीजें हम सब कमीशन के सामने रख चुके हैं आगे भी रखेंगे और अगर जिसके उपर आरोप है अगर वही जाच करेगा तो हमें लगता है कि फिर न्याय की उम्मीद नहीं करी जा सकती इसके लावा साथियो दो चोटी चोटी बाते ओर है हमारा सत्रा ठारा के कारेकरम के बारे में साथिय भी बताएंगे 22 तारीक को 22 जुलाई को सयुक किसान मोर्चा गैर राजनितिक और किसान मजदूर मोर्चा का साज्जा कन्वेंशन बिल्ली के कॉंस्टुशन कलब में होने जा रहा है जिसमें देश भर से 200 किसान संगटनों के प्रतिनिदी भाग लेंगे और वहाँ पे आगे की रनीति बनाई जाएगी जो हमने गैर भाजपाई सांसदों को MSP गारंटी कानून पे प्राइवेट बिल लाने के लिए जो हमने मेंवरेंडम पूरे देश भर में सैकड़ों सांसदों को दिये हैं उसी प्यागे की रनीति बनाई जाएगी और विपक्ष के जो नेता हैं चाहे वो रहुल गांदी हो चाहे अखलेश यादव हो चाहे बीम की पार्टी के स्टालिन हो या और बी जितने भी विपक्ष के नेता हैं उनको दोनों फोरम लैटर लिख चुके हैं और उनसे हमने स समय मांगा है और वो समय इसलिए मांगा है कि भई हम MSP गारंटी कानून पे प्राइवेट विल को लेके चर्चा कर सकें वो बेशक सत्ता में ना आये हो लेकिन उनकी पार्टी के मैनिफेस्टों में लिखा था कि MSP गारंटी कानून बनाएंगे किसान मजदूरों की करजमा पारी बनती है कि जो बाते उन्होंने कई थी उसमें चलते हुए प्राइवेट बिल लेके आएं तो उसी को लेके विपक्ष के तमाम नेताओं से हमारी मीटिंग भी होगी उसके लिए हम उनको लेटर लिख चुके हैं